सबसे पहले हम जो है दो कप बैसन दे लेंगे और हम इसमें आग करेंगे हाफ टेबिल स्पून तर्मरिक पादर यानि हल्दी जीरा पादर हींग लाल बिंच पादर और अजवयन इसे रब करके डालें बेकिंग सोडा चुटकी बर्ण और हरी मिर्च और नमक स्वादा नुसार और यहां पर गरम तेला आद करें तू टेबिल स्पून और इस मिक्स्ट्रे को हम अच्छे से करेंगे और एक सॉफ्ट टो क्रियेट करेंगे पानी एक साथ मत डालिएगा थोड़ा थोड़ा करके आड़ करेंगे और देखेंगे आसानी से जो है टो क्रियेट होचाएगा करेंगे करेंगे झाल झाल आप देख सकते हैं डो जो है वो बन चुका है हम इसे अच्छा से शेप कर लेंगे ताकि हम इसे मशीन में आट कर सके आप से मशीन यानि ग्रिपर में अच्छी तरीके से तेरी जो है इसे ग्रीस कर ले और इसके बाद जो है इसमें आट करिएगा जो मिक्स्टेर हमने बनाया तो उसे आड़ करिएगा और इसका जो डुकन है से प्रॉपर्ली बंद कर दें और मीडियम हॉट ओयल अच्छी तरीके से हम सेव निकालेंगे आप चाहे तो इसे राउंट भी बना सकते हैं या चूरी की सहायता से इसे कट करके भी बना सकते हैं आप देखेंगे मैंने दोनों ही तरीका जो है शेयर किया है पहले जो है मैंने राउंट वला बनाया इसके बाद जो चूरी से कट कर आप ऐसे भी बना सकते हैं और अगर आप काफी समय से बना रहें तो आप इसे हाथ से भी सावधानी पूर्वक निकाल सकते हैं मन चाहें शेप अगर आपको बहुत जादा नंबी शेव चाहिए तो आप उसे सबसे से निकालें हम इसे अच्छी तरीके से दोने तरफ अलट पलट कर जब तक क्रिस्पी ना हो जाए तब तक फ्राइब करेंगे और इसे निकालेंगे एक प्लेट पर सेम प्रिसस फॉलू करते हुए हम सारे सीव की जो पाच्छी से राड़ी कर लेंगे प्रिसस प्योपिस से बांगे मात झाल झाल यह लास बैच भी फ्राय हो चुका है अब हम इसे थरा सा ठंडा हो जाने देंगे जब यह ठंडा हो जाएं आप इसे कंटेइनर में अच्छी सिम तोड के रख सकते हैं और आप इसे चाय के साथ भी एंज्रॉय कर सकते हैं या कडी चावल के साथ भी यह अच्छा लगेगा इ एर टाइट कंटेइनर बॉक्स में रख सकते हैं अगर आपको यह रस्पी अच्छी लगी हो जरूर लाइक करें और कमेंट में जरूर बताएं और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग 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 झाल